नमस्कार, इस वीडियो का टॉपिक है मौद्रिक नीती, इसके अंतरगत हम तीन प्रश्णों पर विचार करेंगे, पहला प्रश्ण कि मौद्रिक नीती क्या होती है, दूसरा प्रश्ण कि मौद्रिक नीती कितने परकार की होती है, और तीसरा प्रश्ण कि मौद्रिक नीती क उद्धेश से क्या होता है। तो बात करते हैं पहले प्रश्न की कि मौद्रिक नीति क्या होती है। इसके अंतरगत हम दो उदाहरनों पर गौर करते हैं। अब एक उभ्भोगता के नजरे से अगर आप देखें, तो यह जो वस्तू की कीमत बढ़ रही है, वह आपको अच्छा नहीं लग रहा होगा। वह इसलिए क्योंकि हर महिने जो कीमत बढ़ रही है वस्तू की, उसके कारण आपकी जेप पर उसका असर पढ़ रहा है। अगर हम समग्र अर्थविस्था में देखें, कि जो भी उत्पादित वस्तूएं और सेवाएं हैं, अगर उनमें से जादा तरकी कीमत इसी प्रकार से बढ़ती चली जाए, तो उस अर्थविस्था में मौजो जितने भी उभ्भोगता हैं, उन उभ्भोगताओं की जेपर इसका सीधा असर पड़ेगा, और वो असर इस रूप में पड़ेगा, कि उनकी बचत पहले की तुलना में कम हो जाएगी, तो इस इस्तिती में, जिसमें की हम यह देख रहे हैं, कि वस्तूएं और सेवाओं की कीमत लगातार बढ़ती चली जा रही है, यह इस्तिती कहलाती है, मुद्रा इस्पिती और मुद्रा इस्पिती की यह इस्तिती वो भोगताओं के लिए सकारात्मक नहीं होती है, क्योंकि उनकी बचत पर इसका प्रभाव पड़ता है, बात करते हैं दूसरे उधारन की, कि फिर आप एक भोगता हैं और आपने किसी एक महिने में एक वस् इस्तिती आपको बड़ा सुकून दे रही है, वह इसलिए दे रही है, क्योंकि हर मेने आपकी जेपर जो वस्तु की कीमत का भार है, वह क्या हो रहा है, वह घरता चला जा रहा है, इसका मतलब आपकी बचत बढ़ती चला जा रही है, और ठीक यही अगर हम संपून गरस्ता में मौजूद जितने भी उपभोकता हैं, उन सारे उपभोकताओं को यह बड़ा सुकून देने वाली इस्तिती उनको लग रही होगी, लेकिन यह जो वस्तुओं और सेवाओं के मुल्ले में गिरावट हो रही है, यह उत्पादक के नजरे से अगर हम देखें, त क्योंकि अगर इस प्रकार से वस्तुओं और सेवाओं के मुल्ले में गिरावट होती रही, तो उनके लाब में कमी आएगी और एक ऐसा भी समय आएगा, जबकि वो नुकसान में चले जाएंगे, तो उनका नुकसान में जाना या अर्थविस्था के लिए सही नहीं होगा, तो एक ऐसी स्थिती जिसमें वस्तुओं और सेवाओं के मुल्ले में लगातार गिरावट होती चले जा रही है, तो ऐसी स्थिती को हम करते हैं अपस्थिती, मतलब यह कि मुद्रा इस्थिती की दर्मे नकारात्मक गिरावट वो इस्थिती कलाती अपस्थिती, तो पहली स पहले स्थिती थी मुद्रा स्फिती की जिसमें किसको नुक्सान हो रहा था उभोगता को दूसरी स्थिती है कौन से अपस्फिती इसमें किसको नुक्सान हो रहा है उत्पादक को तो होना क्या चाहिए होना यह चाहिए कि दोनों स्थितियों के बीच में एक बेहतर संतुलन क इस्थापित करना चाहिए मतलब ये कि वस्तुओं और सेवाओं के मुल्ले में व्रिधी और वस्तुओं और सेवाओं के मुल्ले में गिरावट वो है एक सीमा के भीतर होनी चाहिए तो यह कारे करेगा कौन तो यह कारे परतेग देश में मौजूद जो केंद्री बैंक होता ह वो ही अकारी करता है केंद्री बैंक क्या होता है तो किसी भी वित्ती पढ़नाली में मौजूद जो बैंक होते हैं उन बैंकों की निगरानी निरिक्षन और वियनेमन का कारे केंद्री बैंक के द्वारा किया जाता है और अगर भारत के संदर में हम बात करें, तो भारत का जो केंदरी बैंक है, वो कौन है? वो है RBI. और RBI इन दोनों की बीच, मतलब कि जो वस्तूओं और सेवाओं के मुल्ले में विर्धी हो रही है, और वस्तूओं और सेवाओं के मुल्ले में जो गिरावट हो रही है, वो क देखे क्या है कि वस्तु और सेवाओं के मुल्ल में विर्धी या वस्तु और सेवाओं के मुल्ल में गिरावट इन दोनों के बीच में बेहतर संतुलन को इस्थापित करने के लिए केंद्री बैंक के द्वारा जो नीती बनाई जाती है वो नीती क्या कहलाती है वो कहलाती है मौद्रिक नीती थोड़ा और अगर हम इसे तकनीकी रूप में देखें तो जो मौद्रिक नीती होता है वह मौद्रिक नीती क्या होती है वह होती है मुद्रा के प्रवाह का प्रवंधन और इस मुद्रा के प्रवाह के प्रवंधन के अंदरगत क्या किया जाता है इसके अंद नियंत्रित किया जाता है तो जो हम एक एक कर देखते हैं कि मुद्रा की मात्रा को कैसे नियंत्रित करते हैं और क्यूं करते हैं और मुद्रा की लागत को कैसे नियंत्रित किया जाता है और क्यूं किया जाता है सबसे पहले हम किसकी बात कर रहे हैं हम बात करें मुद्रा की मात और फिर बैंक इस जमा को क्या करती है अपने उन ग्राहकों को देती है जिने रिंड की आविशकता होती है तो सवाल यहां पर यह उठता है कि बैंक में जितने भी राशी जमा होती है क्या बैंक उन समस्त राशियों को ग्राहकों को रिंड के रूप में देता है जी नहीं ऐस जो भी रासी जमा है उसका एक निश्चित प्रतिसत बैंक या तो RBI के पास जमा करें या अपने पास रखें और ये जिस आधार पे RBI कहती है उसका आधार है मौदरिक नीती उपकरण या मौनेटरी पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट और वो दो इंस्ट्रूमेंट है एक है cash reserve ratio मत तब नगत आरक्षित अनुपात और दूसरा है वैधानिक तरलता अनुपात या SLR अगर इन दोनों को हम परिभासित करें तो जो cash reserve ratio होता है या नगत आरक्षित अनुपात होता है उसके अंत्रगत बैंक अपनी जमारासी का एक निश्चित प्रतिसत नगत की रूप में आ अपने पास रखती है तो तरल परिस्वंपतिया किस रूप में होती है तो वो होती है मुद्रा के रूप में सोने के रूप में और सरकारी प्रतिभूती के रूप में सरकारी प्रतिभूती भी जो होती है वह एक रिन उपकरन होता है और इस रिन उपकरन के माध्यम से सरका बाजार से रिंड को प्राप्ति करती है तो अब हमने यहां पर क्या देख लिया है कि बैंक में जो भी रासी जमा होती है उसका एक निश्चित प्रतिसत बैंक अपने पास सुरक्षित रखती है रिजर्व रखती है तो यहां पर हम मानते हैं कि वह जमा रासी कितनी है 100 अब हम बात करते हैं उस स्थिती की मतलब जब मुद्रा स्थिती की स्थिती क्या हो रहे है वह अत्यंत उच्छ हो रहे है तो इस स्थिती से निपटने के लिए RBI कौन सा कदम उठाएगी तो इस स्थिती से निपटने के लिए RBI अब यहां पर क्या कर रहे है कि जो यहां प कि पहले की तुलना में जो बैंक है उसके रिंड देने की शक्ति क्या हो जाएगी घट जाएगी और वो घट कर कितनी हो जाएगी वो हो जाएगी 85 रुपए इसका मतलब यहाँ पर है कि पहले की तुलना में बैंक के रिंड देने की शक्ति 5% या 5 रुपए कम हो जाती है तो इस नई स्थिती में बाजार में मुद्रा के प्रवाह में कमी आ जाएगी बात करते हैं दूसरी स्थिती कौन सी अपस्फिती की स्थिती है और ये दोनों हमने extreme situation लिया है अब अपस्फिती की स्थिती में क्या हो रही है कि बाजार में मांग नहीं है तो अगर बाजार में मांग नहीं है तो मांग को क्या करना है उसका स्रिजन करना है तो मांग को स्रिजित करने के लिए अब RBI फिर एक कदम उठाएगी और कदम RBI यह उठाती है कि जो यहाँ पर reserve 10% था उस 10% को कम करके RBI कितना कर दे रही है 5% अब इस नई स्थिती में बैंक के रिंड देने की शक्ति क्या हो जाएगी वह बढ़ जाएगी और वो बढ़ कर कितनी हो जाएगी तो जो पहले 90 रुपए था तो अब नई स्थिती में बैंक के रिंड देने की शक्ति 5% या 5 रुपए बढ़ जाएगी तो इससे क्या होगा, इससे यह होगा कि बाजार में अत्रिक्त पांच रुपे का प्रवाह होगा और अत्रिक्त पांच रुपे के प्रवाह का अर्थ है कि मुद्रा प्रवाह में तेजी आएगी तो हमने दो स्थितियां देखी है पहली स्थिति मुद्रा प्रवाह में कमी दूसरी स्थिति मुद्रा प्रवाह में तेजी तो यह जो पहली स्थिति है इससे जो मुद्रा है उसकी मात्रा में कमी आएगी और यह जो दूसरी स्थिति है इससे बाजार में जो मुद्रा है उसक इस मौद्रिक नीती को हम कहते हैं संकुचन कारी मौद्रिक नीती और एक ऐसी मौद्रिक नीती जिससे बाजार में मुद्रा की मात्रा में वर्धी हो जाए तो उसे हम कहते हैं विस्तार कारी मौद्रिक नीती तो यहाँ पर हमने मौद्रिक नीती के दो प्रकारों को देखा है एक संकुचनकारी मौद्रिक नीती और दूसरी विस्तारकारी मौद्रिक नीती लेकिन किसके आधार पर मात्रा के आधार पर तो अब हम देखते हैं दूसरे आधार को और दूसरा आधार क्या है वह है हमारी लागत आपको बता दें कि वित्त के अंतरगत लागत क्या होता है तो इसे उधारन के रूपे हम समझते हैं कि जैसे मालने कि मैंने किसी से 100 रुपे रिन लिया है और इस 100 रुपे के रिन पर ज कि 100 रुपए कि इस रिंड की लागत मेरे उपर कितनी 10 रुपए है तो हमेशा हमें ये बात याद रखनी है कि वित्य के अंतरगर जब भी लागत की बात होती है तो वह रिंड पर जो ब्याच की दर है उसकी बात होती है अब हमें जैसा की पता है कि जो बैंक होते हैं इन बैंकों का जो बैंक होता है वो कौन होता है वो होता है RBI इसका मतलब है कि बैंकों की रिन आविशक्ताओं की पूर्ती कौन करता है RBI करता है तो मालने कि इस बैंक को RBI से 100 रुपे की जरुरत है रिन के रूप में अब हमें यह भी बात याद रखनी है कि जब bank RBI से रिन लेता है तो RBI रिन उसे जरूर देता है लेकिन इस तरह के परतेक रिन पर RBI ब्यासदर आरूपित करता है और यह जो ब्यासदर है उसे तक्निकी भासा में हम क्या करता है उसे हम करता है रैपो या री पर्चेस, ऑप्शन, रेट, तो माल लेते हैं कि यहाँ पर रैपो कितना है, दस परतिसत है, तो बैंक ने 100 रुपे लिया, किस से, रवी ऐसे, किस दर पर, 10 पर, अब यह 100 रुपे बैंक अपने गरहक को देगा, रिन के रूप में, तो अब यह जो 100 रुपे बैंक, गरहक को रिन के रूप में दे रहा है, उस पर ब्याज की दर क्या होगी, तो 10 परतिसत से, ज्यादा तो होगी होगी, और यहाँ पर हम उधारें के रूप में लेते हैं, 15 परतिसत, फिर उन दो इस्थितियों को सामने रखते हैं, पहली इस्थिती, पहली इस्थिती कौन सी है, कि जब मुद्रा इस्थिती की स्थिती अत्यंत उच्छ हो तो ऐसी स्थिती में अब RBI कौन सा कदम उठाएगी तो RBI अब यहाँ पर क्या करेगी कि बैंक को अब जो रिंड सो रुपे का देगी उसमें जो यह 10% है यह जो 10% रेपों की दर है उसी वह बढ़ा देगी और बढ़ा कर कितना कर दिया उधारण के रूप में 15% तो अब सोचना यहाँ पर यह है कि बैंक जो अब इस नए 100 रुपे को प्राप्त कर रहा है वो किस दर पर 15% पर तो इसी 100 रुपे को बैंक जब अपने ग्रहक को देगा तो उस पर जो अब ब्याजदर तया करेगा वो कितना करेगा तो यहाँ एक्जामपल ले रहे हैं कितना पर 20% पर 30% पर देखें दोनों इस तरों पर रिंड की मांग कम हो जाएगी बैंक इस तर पर हम देख रहे हैं कि बैंक के लिए अब RBI से नया रिंड प्राप्त करना मांगा हो जाएगा क्योंकि इसकी लागत क्या हो रही है बढ़ रही है क्योंकि इंटरस रेट या ब्याजदर यहां पर क्या हो रहा है वो मांगा हो रहा है और हमें पता है कि जब भी किसी वस्तू की लागत बढ़ती है तो उसकी कीमत बढ़ जाती है जब उसकी कीमत बढ़ जाती है तो फिर उसकी मांग घट जाती है तो एक रिंड की मांग घट रही है बैंक कि इस तर पर और फिर बैंक भी क्या कर रहा है पहले की तुलना में ग्राहक को बढ़े हुए ब्यासदर पर रिन दे रहा है इसका मतलब है कि अब ग्राहक के लिए भी यह जो रिन प्राप्त करना वो क्या हो रहा है मतलब यहाँ पर है कि ग्राहक की तरफ से भी अब जो रिन की मांग वो क्या हो जाएगी कम हो जाएगे तो इसका मतलब है कि अब बाजार में मुद्रा प्रवाह में कमी आएगी बात करते हैं दूसरी इस्थिती कौन सी अपस्थिती की इस्थिती के अंतरगत अब RBI कौन सा कदम उठाएगी RBI यहां कदम उठाएगी कि जहां 100 रुपे के इस रिंड पर जो रैपो 10 परतीसद है उसको कम करकर कितना कर दिया 5 परतीसद क्या होगा कि बैंक के लिए अब 100 रुपे का रिंड प्राप्त करना पहले की तुला में क्या हो रहा है वह आसान हो रहा है इसलिए क्योंकि अब इस पर जो लागत है वो क्या हो रही है कम हो रही है 5 परतीसद तो बैंक की तरब से क्या होगा RBI से रिंड लेने की जो मात्रा वो क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी वही बैंक जब अपने ग्राहक को यह जो 100 रुपे अब देगा बढ़ जाएगी और इस प्रक्रिया में बाजार में क्या होगा उसमें मुद्रा के प्रवाह में तेजी आएगी तो हम दो स्थितियों को देख रहे है पहली स्थितिय में क्या देख रहे है मुद्रा प्रवाह में कमी लेकिन यहाजो मुद्रा के प्रवाह में कमी दिख रही है वह किस कारण से वह इस कारण से क्योंकि मुद्रा की लागत बढ़ रही है और दूसरी स्थिती में हम देख रहे हैं क्या मुद्रा के प्रवाह में तेजी आ रही है वह किस कारण से वह इस कारण से कि जो मुद्रा की लागत हो रही है वह कम हो रही है इसकारत यहाँ पर है कि एक ऐसी मौद्रिक नीती जिसके कारण मुद्रा की लागत अगर बढ़ जा सस्ती मौद्रिक नीति तो इस प्रकार मौद्रिक नीति के कितने प्रकार हुए चार प्रकार हुए अगर मात्रा का अधार पर देखें तो दो संकुचनकारी मौद्रिक नीति विस्तारकारी मौद्रिक नीति और अगर हम लागत के अधार पर देखें तो दो महंगी मौद्रिक निती और सस्ती मौद्रिक निती रही बात मौद्रिक निती की क्या उद्धिस से होते हैं तो मौद्रिक निती का जो उद्धिस से होता है वह उद्धिस है आर्थिक वृद्धितर को बनाए रखना बेरोजगारी की दर को निम्निस तर पर बनाए रखना और अर्थवेस्था क को इस्थायत्य प्रदान करना ताकि समस्त आर्थिक क्रिया कलाप का जो अंतिम उद्यस है विकास के लक्ष को प्राप्त करना उसको प्राप्त करने में आसानी हो और उसको आसानी से प्राप्त किया जासे के तो इस प्रकार इस वीडियो को हमें समाप्त करते हैं नंसकार जो कि आपकते हैं, ठाप्रोग जाई आपकर देशा सुझार के लिए इकार के देचान लिए आपकर निए्ट बारा मुझे एक प्रवान चेहाँ.